आखिर गूगल की रिपोर्ट के मताबिक बिग बॉस के घर के अंदर के ऐसे कौन से कंटेस्टन है जिने गूगल पर सबसे ज़ादा सर्च किया जा रहा है जी हाँ आपको बता दें कि गूगल ने अब अपनी सारी की सारी रिपोर्ट सबके साथ शेर कर दी है जिसमें ये या रिपोर्ट्स तो कई दावे कर रहे हैं कि ये वारा कंटेशन नंबर वन पर है, दूसरा कंटेशन नंबर वन पर है, लेकिन अब फाइलनी गूगल ने अपनी सारी की सारी रिपोर्ट सामने लाकर रख दी है, जिसके बारे में जानकर हर कोई काफी जादा हैरान हो गया है आप भी गूगल की सर्च रिपोर्ट को जानकर काफी ज़्यादा हैरान हो जाएंगे कि आखिर कैसे इस कंटेश्टन को पहले नमबर पर रखा जा सकता है कौन से हैं ये कंटेश्टन जिनने गूगल पर सबसे ज़्यादा सर्च किया जा रहा है चलिए आपको बताते हैं लेकिन इससे पहले चैनल पर ने हैं तो सब्सक्राइब कर लें साथ में घंटी के निशान को जरूर दबा दें आपको बता दें कि जैसा कि आप सब जानते हैं कि बिग बॉस को शुरू हुए अब पूरे दो महीने हो चुके हैं ऐसे में दो महीनों में बिग बॉस के जितने भी कंटेस्टन्स हैं वो घर के बाहर काफी जादा पॉपलर हो चुके हैं इसी बीच अब बड़े-बड़े मीडिया रिपोर्स ने भी टॉप फाइव के रिजल्टर निकालना शुरू कर दिया है लेकिन अब गूगल ने जो अपना नज़र निकाला है उसके बारे में जानकर हर कोई काफी ज़ादा है यहां तक की मेकर्स भी काफी ज़ादा है तो चलिए बात करते हैं कि गूगल के मुताबिक पांचवे नमबर पर जो कंटेस्टन्स जिसे सबसे ज़ादा सर्च किया ज तो वो हैं आरचना गौतम जी हां आरचना इन दोनों को पीछे करके गूगल के मताबिक चोथे नमबर पर हैं। क्योंकि वो और कोई नहीं बलकि टीना दत्ता हैं। जी हां टीना दत्ता को गूगल ने दूसरे नमबर पर रखा हुआ है। का नमबर हासिर कर लिया है जो की एक बहुत बड़ी बात है। गूगल ने एमसी स्टैन को पहले नमबर पर रखा है और ये लिखा है कि एमसी स्टैन को बिग बॉस के सभी कंटेश्टन में सबसे जादा सर्च किया गया है। आप इसको लेकर क्या कहना चाते हैं? हमें कमेंट करें और बिग बॉस से जुड़ी हर एक लेटस न्यूज के लिए हमारे चैनल को जुरू सब्सक्राइब करें।